हेलो बच्चों, आज मैं तुम्हें लिमिट से क्वेश्चंस कराने जा रहा हूं जो JEE Main 2021 July में पूछा गया है, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन तुम्हारे सामने लिखा हुआ है, यहाँ से आज हम हम लोग अपनी पढ़ाई स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो बच्चों इस क्वेश्चन को देख करके तुम्हें क्या दिख रहा है, क्या कौन से फॉर्म में है ये क्वेश्चन पहला वाला, the value of limit x tending to zero two minus cos x under root cos two x और पावर में x square plus two upon x is equal to, ये किस फॉर्म में है जरा बताओ जल्दी से। हाँ ये किस फॉर्म में, अगर x की वैल्यू जीरो के पास जाएगी तो cos जीरो वन होता है, है ना, cos जीरो वन तो टू माइनस वन वन, वन की पावर और x की वैल्यू जीरो के पास है तो ये पूरा का पूरा इन्फानाइट के पास जा रहा है, ये वन पावर इन्फानाइट फॉर्म में है। और वन पावर इन्फानाइट फॉर्म के लिए आप लोगों को पता ही है फार्मूला कौन सा, limit x tending to a f x की पावर फाइव एक्स अगर लिखा हुआ है और ये वन की पावर इन्फानाइट वाले फॉर्म में है तो हम क्या लिखते हैं, limit x tending to a e to power five x into f x minus one, ये लिखते हैं ना। ये फार्मूला आपको तो पता होगा ही, हम्म बहुत बार क्वेश्चन लगा चुके हो ना। तो बस इसी फार्मूले का यूज करके हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो limit x tending to zero ये जो लिखा हुआ है ये वन पावर भाई two minus one one, one की पावर इन्फानाइट फॉर्म है, तो ये e to power five x, x square plus two upon x और इसमें से वन घटा दो तो one minus cos x under root cos two x, काम हो गया, ठीक है, ये बन गया, ठीक है। तो इस फार्मूले का यूज करके हमने इसे तुरंत बना दिया जो है इस फॉर्म में, ठीक है, ई की पावर वाले फॉर्म में, है ना। चलो अच्छा ठीक है, अब इसके बाद क्या करें बताओ, इसके बाद क्या करना चाहिए। अब तुम्हारा काम ये है, अब देखो x के वैल्यू जीरो के पास जा रही है तो इसकी वैल्यू तो पूरी टू के पास जाएगी, ये कोई प्रॉब्लम नहीं क्रिएट कर रहा है। दिस अपॉन एक्स ये तुम्हें सॉल्व करना है, ठीक है। तो इसको सॉल्व करने के लिए क्या करोगे, बोलो बोलो बोलते चलो, हम्म बोल नहीं रहे कुछ बच्चे, है ना। अच्छा क्या आएगा बोलो, एक्स स्क्वायर प्लस टू और इधर कितना आएगा one minus cos x under root के अंदर cos two x divide by x, ठीक है, हाँ यहां तक आ गए, ठीक है। तो अब बताओ इसके आगे क्या करोगे। हाँ तो अब ये एक नया क्वेश्चन बन गया, one minus cos x under root cos two x upon x, और ये देखो एक्स की वैल्यू अगर जीरो के पास जा रही है ना तो ये one minus one zero by zero form है, ठीक है। तो तुम अब इसे कैसे सॉल्व करोगे, तुम चाहे तो यहाँ पर एल हॉस्पिटल रूल लगा लो डिफ्रेंशिएट करके, या तुम इसे आ, वो कर सकते हो, रेशनलाइज कर सकते हो। रेशनलाइज कर दिया तो तुम्हारे दिमाग में एक बात तो आ गई होगी, है ना। क्या करना है रेशनलाइज करते समय, वन माइनस कॉस एक्स और under root cos two x नीचे एक्स, इसमें क्या क्या मल्टीप्लाई डिवाइड कर दे रेशनलाइज करने के लिए, इसमें ऊपर नीचे one plus one plus cos x under root cos two x, है ना, और one plus वन प्लस कॉस एक्स और under root cos two x से ऊपर नीचे सीधा सीधा मल्टीप्लाई डिवाइड कर लो, तुम्हारा काम हो जाएगा, ठीक है। ये हमने रेशनलाइज कर लिया, ये जो लिखा हुआ था इसमें हमने इससे ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर लिया। यहाँ पे वन माइनस लिखा हुआ था तो जाहिर सी बात है वन प्लस करके ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर लेंगे तो क्या बनेगा, देखो limit x tending to zero e to power x square plus two, इसको अभी हम यहाँ पे टू लिख के काम चला सकते हैं, पर चलो चलने दो आगे। इन दोनों को मल्टीप्लाई करो कितना आएगा, one minus one minus cos square x और कॉस टू एक्स, ठीक है, और नीचे एक्स आ जाएगा, और इधर one upon one plus cos x और under root cos two x. देखो एक बार बताऊं, अगर एक्स के जीरो के पास जाएगी तो ये तो भाई टू बन जाएगा और ये कितना बन जाएगा one plus one, cos zero कितना होता है, कॉस जीरो वन होता है, तो ये भी वन प्लस वन टू बनने वाला है और ये भी टू बन जाएगा, तो ये दोनों वास्तव में फिर टू और टू ये कट जाएगा, तो कुल मिला के क्या बचेगा जानते हो, इसको हम लोग अभी ऐसा भी कर सकते हैं क्योंकि ये प्रॉब्लम नहीं क्रिएट कर रहा है ना, तो e की पावर जीरो प्लस टू मतलब टू और वन प्लस वन मतलब टू, और ये कट जाएगा टू बाई टू कट जाएगा, तो सिर्फ ये बचेगा one minus cos square x और कॉस टू एक्स और divide by divide by x, सिर्फ ये बचेगा। और बाकी टू बाई टू करके दिखा दो ना दिखाओ सब ठीक है, हाँ, क्योंकि ये दोनों बाद में चल के प्रॉब्लम नहीं क्रिएट कर रहे ना, कोई जीरो फॉर्म में तो है नहीं कि आप किसी प्रॉब्लम में आओगे, ठीक है। तो इन दोनों को अभी यहाँ पे हटा दो, इस पर लिमिट लगा के हटा दो। अलजेब्रा लिमिट क्या कहता है कि जो है अगर कोई ऐसी प्रॉब्लम ना हो रही हो तो आप जो है बीच में मतलब लिमिट को डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हो। जैसे दो फंक्शन है और limit x tending to a लिखा हुआ है, तो आप ऐसा लिख सकते हो limit x tending x tending to a f x into limit x tending to a g x. अगर f x into g x लिखा हुआ है तो दोनों को अलग अलग कर सकते हो। इनको अलग अलग करने पर कोई प्रॉब्लम ना क्रिएट हो रही हो, कोई अनडिटर्मिनेट फॉर्म या नॉट डिफाइंड वाला फॉर्म ना बन जा रहा हो, ठीक है। तो ये थोड़ा ध्यान रखो। फिलहाल ये टू और ये टू के पास जा रहा है तो इसको हटा देना यहाँ पे पॉसिबल है। हाँ, तो अब ये तुम्हारा मेन क्वेश्चन है और यहाँ तक अगर तुमने इसको लगाया होगा तो यहाँ तक तो पहुँच ही गए होगे श्योर। अब इसके आगे क्या करना है, अब ये देखो, ये जो कॉस स्क्वायर लिखा है इसको one minus sine square x सीधा लिख दो और डायरेक्टली सॉल्व हो जाएगा ये, ठीक है। अब कुछ बचेगा ही नहीं इसके अंदर। देखो ये कर लिया और जब तुमने इसको आगे बढ़ाया तो क्या बनेगा जानते हो, limit x tending to zero e to the power one minus cos two x. देखो ध्यान से इसको मल्टीप्लाई कर लो तो one minus cos two x और plus sine square x cos two x और divide by x, divide by x, ठीक है। यहां तक आ गया।
हाँ, यहाँ पे जो अंडर रूट हटा था उस अंडर रूट के हटने के बाद ये बहुत, बहुत अच्छे फॉर्म में ये पहुंच गया। और one minus cos two x को क्या लिख सकते हैं जरा बताओ, one minus cos two x को लिख सकते हो टू साइन स्क्वायर एक्स और उधर साइन स्क्वायर एक्स और यहाँ पे cos two x divide by x. अब तुम्हें आइडिया लग रहा होगा कि क्या आंसर आने वाला है, है ना। Limit x tending to zero और sine x upon x e to power, ठीक है, limit x tending to zero e to power sine x by x, और इधर कितना बच रहा है टू साइन एक्स और plus sine x into cos x, ठीक है। बस अब सॉल्व हो चुका है ये क्वेश्चन बहुत आसानी से। Limit x tending to zero sine x upon x, ये तो वन बन जाएगा, ठीक है। तो ये बनेगा limit x tending to zero और ये ई टू पावर ये बन जाएगा आपका वन और इधर टू इंटू ज़ीरो और प्लस साइन ज़ीरो और कॉस ज़ीरो की वैल्यू तो वन होती है और साइन ज़ीरो ज़ीरो जाएगा तो zero plus zero two sine x sine x sine x sine x दोनों तरफ है तो इसलिए ज़ीरो प्लस ज़ीरो, ठीक है। तो ये बन जा रहा है कुल मिलाकर के e e to power e to power zero बन जा रहा है और ई टू पावर जीरो की वैल्यू वन होती है, इसका आंसर वन के बराबर है, ठीक है। तो बहुत आसानी से सॉल्व हो गया ये क्वेश्चन। कैसे सॉल्व हो गया, हम लोगों ने सबसे पहले ये वाला फार्मूला लगाया और इस वाले फार्मूला लगाने के बाद हमने ये अंडर रूट को हटाने के लिए रेशनलाइज कर लिया और जैसे रेशनलाइज हो गया कॉस स्क्वायर की वैल्यू, भाई यहाँ पे जब रेशनलाइज किया तो कॉस स्क्वायर आ रहा था ना, तो कॉस स्क्वायर को हमने सीधा सीधा one minus sine square x लिखा और बहुत आसानी से ये हमारा आंसर आ गया इस क्वेश्चन का, ठीक है। चलो बच्चों अब अगला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा ये है, limit x tending to zero alpha x e to the power x minus beta l n one plus x plus gamma x square e to power minus x upon x cube बराबर ten, then the value of alpha plus beta plus gamma is. Alpha plus beta plus gamma की वैल्यू निकालनी है आपको, कैसे निकालोगे? हम्म, ऐसा तुमने कई क्वेश्चन सॉल्व किया होगा, अल्फा बीटा गामा तीनों की वैल्यू निकाल करके तीनों को जोड़ करके आंसर बताना है, ठीक है। ये सब्जेक्टिव में पूछा गया था, हाँ। तो बताओ कैसे सॉल्व होगा? इसको सॉल्व करने का सबसे अच्छा तरीका बताओ क्या है? इसमें एल हॉस्पिटल रूल लगाएं कि जो है एक्सपैंड करें, दो में से एक बताओ क्या करना चाहिए। एक्सपेंशन करना चाहिए, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस एक्सपैंड करके सॉल्व करने चाहिए, ज़्यादा चांसेस होता है कि एकदम सही आंसर पे पहुंचोगे, ठीक है। अभी एक्स क्यूब तुम डिवाइड करने लगोगे तो यहाँ पर L N one plus x upon x cube बड़ा अजीब सिचुएशन बन जाएगा। आप लोग ऐसे क्वेश्चंस में जहाँ पर अननोन सॉल्व करना पड़ता है वहाँ पर अगर एक्सपांशन कर सकते हो तो एक्सपांड करने को प्रेफरेंस दिया करो, ठीक है बच्चों। तो चलो चलो जल्दी सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को।
Limit x tending to zero, सबको एक्सपेंशन याद है या नहीं कि भूल गए हो? One plus x plus square by two factorial plus x cube by three factorial, ऐसे होता है ना एक्सपेंशन। और एक्स क्यूब के आगे मत जाना, क्यों? क्योंकि नीचे क्या लिखा हुआ है, नीचे एक्स क्यूब लिखा हुआ है, तो एक्स पावर फोर तक जाने का कोई मतलब नहीं है। क्यों? क्योंकि अंत में जो एक्स पावर फोर या एक्स पावर फाइव के जो टर्म्स होंगे उसमें जब एक्स क्यूब डिवाइड करोगे तो एक्स या एक्स स्क्वायर ये सब बच जाएंगे, या एक्स के और हायर पावर वाले जो टर्म्स हैं टर्म्स हैं वो बच जाएंगे। तो at the last limit x tending to zero लिखे होने की वजह से वो सारे के सारे जीरो हो जाएंगे। तो यहाँ पर ई टू पावर एक्स को हमने एक्स क्यूब तक एक्सपेंड किया, यहाँ पर एक्स लगा हुआ है तो हमें एक्स स्क्वायर तक ही जाना था, तो अभी हम इससे भी इग्नोर करेंगे, ठीक है। तो फिलहाल एक्स क्यूब तक अभी ले चलो, ठीक है। Minus beta L N one plus x को कैसे एक्सपेंड करते हैं, x minus x square by two plus x cube by three, है ना, बस यहीं तक जाना है, ठीक है। और इसके आगे फिर बगल वाला प्लस गामा एक्स स्क्वायर और e to power minus x को कैसे एक्सपेंड करोगे, e to power minus x का एक्सपेंशन होगा one minus x plus x square by two factorial minus x cube by three factorial और प्लस ऐसे डैश डैश ऐसे कर दोगे, ठीक है। हाँ ये ऐसे चला जाएगा, ठीक है, ऐसे। तो बच्चों अब इस क्वेश्चन को सॉल्व तुम्हें करना है और नीचे एक्स क्यूब लिखा हुआ है, ठीक है। हाँ चलो, तो ये तुमने तुमने जो तुम्हें मिल रहा था ई पावर एक्स मिला था, L N one plus x मिला था, e to power minus x, सबको तुमने एक्सपैंड कर दिया, ठीक है। तो और इसकी वैल्यू क्या दे रखा है, इसकी वैल्यू दे रखा है ten, this is equal to ten, ठीक है। अब देखो इसमें जो ऊपर दिख रहा है, इसमें तुम लोग एक बात बताओ कि इसमें कहीं पर तुम्हें x दिखाई दे रहा है? Limit x tending to zero, x के साथ क्या आएगा ये बताओ, एक्स स्क्वायर के साथ क्या आएगा ये बताओ, और एक्स क्यूब के साथ क्या आएगा ये बताओ, और एक्स पावर फोर के साथ क्या आएगा ये मत बताओ, ठीक है। तो चलो बच्चों इसको ऐसे करना है, अलग अलग पावर के फॉर्म में इसको लिखना है। तो सबसे पहले x के साथ क्या आ सक क्या आएगा बोलो, x के साथ क्या आएगा, यहाँ पे अल्फा आएगा। देखो ध्यान से, सबसे छोटी पावर x है ना, x की सबसे छोटी पावर क्या है भाई, x ही तो है, है ना, x पावर माइनस वन या x पावर माइनस टू तो है नहीं, है ना। तो फिलहाल अल्फा, x के साथ अल्फा आ रहा है, और क्या आ रहा है x के साथ, x के साथ यहाँ माइनस बीटा, तो माइनस बीटा, ठीक है, और फिर एक्स स्क्वायर के टर्म में, और यहाँ पर x आ ही नहीं रहा है, ठीक है। तो alpha minus beta, x square के साथ क्या क्या आ रहा है जरा चेक करो। एक्स स्क्वायर के साथ देखो यहाँ पर अल्फा आ रहा है, ठीक है, और यहाँ पर एक्स स्क्वायर के साथ क्या आ रहा है, प्लस बीटा बाई टू आ रहा है, देख लो एक्स स्क्वायर के साथ माइनस माइनस प्लस हो रहा है, ठीक है, तो प्लस बीटा बाई टू, और यहाँ पर एक्स स्क्वायर के साथ क्या आ रहा है, प्लस गामा आ रहा है सिर्फ। चलो ये हो गया। अच्छा चलो एक्स क्यूब के साथ बताओ क्या आएगा, एक्स क्यूब के साथ आएगा अल्फा बाई टू, है ना, यहाँ पे टू फैक्टोरियल जो कि टू बन जाएगा। तो ये ज, जब ये और ये मल्टीप्लाई होंगे तो एक्स क्यूब बनेगा, तो अल्फा बाई टू आएगा, ठीक है। और इधर देखो एक्स क्यूब आ रहा है, हाँ आ रहा है, तो माइनस बीटा देखो माइनस बीटा बाई थ्री आ रहा है ना, माइनस बीटा बाई थ्री। हाँ चलो एक्स क्यूब, उधर एक्स क्यूब के साथ कुछ आ रहा है, हाँ आ रहा है, माइनस गामा आ रहा है, ठीक है। और उसके आगे एक्स पावर फोर ये सब लिखने की ज़रूरत नहीं है, उसको इग्नोर कर सकते हो क्योंकि एक्स पावर फोर के साथ कुछ भी आएगा यार, उसमें एक्स क्यूब से जब डिवाइड करोगे तो एक्स बचेगा, है ना, तो कोई मतलब नहीं है उसको लिखने का, तो इसको डायरेक्टली लिखो टेन, ठीक है। और उसके आगे क्यों, क्योंकि वो सब limit x tend to zero की वजह से वो ऑटोमेटिक इसके बाद वाले जो टर्म्स है वो जीरो हो जाएंगे। फिलहाल इसकी वैल्यू टेन है और इसको आप डिवाइड कर रहे हो तो ये क्या बन रहा है, ये बन रहा है limit x tending to zero alpha minus beta upon x square और इधर alpha plus beta by two plus gamma upon x और plus alpha by two minus beta by three minus gamma is equal to ten. तो ये कब पॉसिबल है बताओ? अगर x जीरो के पास जाएगा तो ये तो इन्फानाइट के पास चला जाएगा अल्फा माइनस बीटा, अगर जीरो ना हो तो। तो यहाँ पर सीधा सीधा यार इसको देख करके alpha minus, this is possible only when this is equal to zero और alpha plus beta by two plus gamma is equal to zero और साथ साथ alpha by two minus beta by three minus gamma बराबर टेन, ठीक है। तो अगर ये तीनों सेटिस्फाइड हो जाएं, अल्फा माइनस बीटा की वैल्यू जीरो होनी चाहिए क्योंकि zero by correct zero by tending to zero zero होता है, ठीक है। अरे यार अगर जीरो बाई एच स्क्वायर लिखा हुआ है और limit h tending to zero लिखा हुआ है तो चाहे जो हो जाए, ये जीरो के पास है और ये करेक्ट जीरो है, ऊपर वाला करेक्ट जीरो, करेक्ट जीरो में तुम जितना भी छोटा नंबर डिवाइड कर लो पर जीरो नहीं हो अगर, तो इसकी वैल्यू जीरो आएगी। ये सब मैंने तुम लोगों को limits चैप्टर में बहुत हाईलाइट करके बताया हुआ है, हम्म, जिनको ना पता हो वो जाके देख सकते हैं, ठीक है। तो फिलहाल अब इन तीनों को भाई जिसके नीचे x बच जाए वो वाले टर्म्स को जीरो करना पड़ेगा, क्योंकि अगर जीरो नहीं करोगे तो फिर ये इसको इन्फानाइट के पास भगा ले जाएगा, तो इन्फानाइट पास ना भगा के ले जाए क्योंकि ये सब मिलकर फाइनाइट वैल्यू आ रही है। फाइनाइट वैल्यू तभी आएगी जब ये इन्फानाइट ना हो, ये इन्फानाइट ना हो तो इन्फानाइट को कंट्रोल करने के लिए हमें उसे जीरो बनाना पड़ जाता है कभी कभी, है ना, अगर पॉसिबल है तो न्यूमरेटर को हमें जीरो करना पड़ा, इसको हमें जीरो करना पड़ा ताकि जीरो बाई समथिंग जब करेंगे, और यही ऑप्शन ही बच रहा है नीचे एक्स या नीचे एक्स और एक्स का जो लिखा हुआ है इनको कंट्रोल करने के लिए यही ऑप्शन ही बच रहा है कि न्यूमरेटर को हमें जीरो करना पड़ेगा, करेक्ट, ठीक है। तो चलो इन तीनों को सॉल्व कर लेते हैं, ये कर भी लोगे तुम लोग, मैं जल्दी से कर देता हूँ। अल्फा बराबर बीटा तो क्या आ रहा है, अल्फा बराबर बीटा, ठीक है, और यहाँ पे अल्फा और बीटा है तो यहाँ पे बीटा रख दो तो बीटा बाई टू प्लस नहीं, यहाँ पर beta plus beta by two plus gamma बराबर जीरो, तो गामा बराबर कितना जाएगा, यहाँ से आ जाएगा गामा बराबर minus three beta by two, correct. हम्म, एक ये हो गया, एक ये हो गया, हाँ। अच्छा तीसरा देखो, अब अल्फा बराबर बीटा यहाँ रख दो तो beta by two minus beta by three minus gamma is equal to ten, और इसको सॉल्व कर लो जल्दी से, कितना आएगा, ये आ जाएगा सिक्स और थ्री बीटा बाई सिक्स है ना, तो beta by six minus गामा, और गामा की वैल्यू ये आ रही है ना, तो plus three beta by two, या डायरेक्टली ऐसे कर दें यार, beta by two minus beta by three और plus three beta by two, अरे गामा के बराबर यह है ना, बराबर टेन। यहाँ से बीटा की वैल्यू मिल जाएगी और बीटा की वैल्यू मिल जाएगी तो हम फिर अल्फा और गामा की वैल्यू भी निकाल लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर सिक्स हो गया, three beta minus two beta और प्लस कितना जाएगा नाइन बीटा बराबर टेन, ठीक है। और यहाँ से आ गया टेन बीटा अपॉन सिक्स बराबर टेन, तो बीटा बराबर कितना आ गया, बीटा बराबर सिक्स, ठीक है। तो बीटा की वैल्यू सिक्स के बराबर है और बीटा की वैल्यू सिक्स है तो जाहिर सी बात है अल्फा की वैल्यू सिक्स हो गई, ठीक है, हाँ, क्योंकि बीटा बराबर सिक्स आ रहा है ना। और गामा बराबर क्या हो जाएगा, गामा बराबर हो जाएगा minus three into six by two और ये हो जाएगा माइनस नाइन, ठीक है। और बीटा बराबर सिक्स तो आ ही चुका है, ठीक है। तो अल्फा सिक्स, बीटा सिक्स और गामा माइनस नाइन, तो आपसे क्या पूछा गया है, alpha plus beta plus gamma. तो alpha plus beta plus gamma की जो वैल्यू होगी वो कितनी होगी, जल्दी से बताओ। Alpha plus beta plus gamma, इसकी वैल्यू होगी alpha plus beta plus gamma, इसको डायरेक्टली ऐसे लिख देता हूँ, ये हो जाएगा अल्फा सिक्स है, बीटा सिक्स है और वो माइनस नाइन, ठीक है, तो ये इसकी वैल्यू थ्री। तो कुल मिला के alpha plus beta plus gamma की वैल्यू थ्री के बराबर हो जाए, क्योंकि अल्फा की वैल्यू कितनी आ रही है सिक्स, बीटा की वैल्यू सिक्स और गामा की वैल्यू माइनस नाइन आ रही थी, ठीक है। देखो माइनस नाइन आ रहा था ना, तो alpha plus beta plus gamma की वैल्यू थ्री आ जाएगी, ठीक है। तो ये सब्जेक्टिव में पूछा गया था, बड़े आसानी से सॉल्व कर लिया हमने एक्सपेंशन का यूज़ करके। तो इस क्वेश्चन से हमें ये पता चलता है या ये बात पता चल रही है कि जो है हमें जब भी ऐसे कोई क्वेश्चन आए जिसमें डायरेक्टली हम डिवाइड वाइड ना कर पा रहे हों तो उस समय हमें एक्सपैंड कर लेना चाहिए अननोन्स को निकालने के लिए, ठीक है। तो ये चीज़ तुम लोगों को सिखाया भी जाता है और फिर से यही बात बताई जा रही है, तो इसको आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो अब अगले क्वेश्चन, अगले पेपर में अगर ऐसा कोई कुछ आता है तो आप लोग एक्सपैंड करके आंसर निकाल लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ तक हो गया, चलो अब अगला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन हमारा ये है, क्या लिखा हुआ है, evaluate limit x tending to zero x upon one minus x की power one by eight minus one plus x की one plus sine x power one by eight. इसको कैसे सॉल्व, यहाँ पे one by two one by two होता तो हम लोग रेशनलाइज कर लेते, वैसे अभी भी रेशनलाइज कर सकते हो, प्लस करके ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करो तो one by four one by four हो जाएगा, और फिर जो आएगा फिर उसे रेशनलाइज करो, फिर रेशनलाइज करो, ऐसे करोगे तो हो जाएगा, ठीक है, ज़्यादा लिखना पड़ेगा, पर मैं तुम्हें इसे सॉल्व करा देता हूँ उससे एल हॉस्पिटल रूल से, ठीक है। तो ये किस फॉर्म में है पहले तो ये देखो, अगर x के वैल्यू जीरो के पास जा रही है तो one minus one zero, zero by zero form है, ठीक है। नीचे वन माइनस वन जीरो के पास जा रहा है, जीरो बाई जीरो फॉर्म में है, तो सीधा सीधा डिफ्रेंशिएट कर दो, वन अपॉन नीचे डिफ्रेंशिएट करो कितना आएगा one by eight one minus sine x की power minus one by eight minus one, तो माइनस सेवन बाई एट, सही है।
और माइनस साइन एक्स का derivative minus cos x, correct, समझ में आ रही बात है ना, तो ये ठीक है। हम्म, और बगल में कितना आ रहा है, minus one by eight one plus sine x की power minus seven by eight, ठीक है, ये समझ में आ रहा है ना, one by eight minus one हो रहा है ना, तो one by eight minus one आने की वजह से माइनस सेवन बाई एट आ रहा है ना, ठीक है। अच्छा चलो, और कॉस साइन एक्स का डेरिवेटिव कॉस एक्स, ठीक है, ये हो गया। हाँ बस हमने डिफ्रेंशिएट कर दिया। अब ये कोई फॉर्म में तो है नहीं, तो अब x की वैल्यू जीरो रखी दो यहाँ पर, जब x वैल्यू जीरो रख दोगे तो कितना बनेगा, one upon one by eight, x value zero रख रहे हैं, हाँ x वैल्यू जीरो रख रहे हैं, तो ये कितना आ रहा है, तो माइनस वन बाई एट आ रहा है सीधा सीधा, माइनस वन बाई एट, उधर कितना आ रहा है माइनस वन बाई एट ही आ जा रहा है। कैसे आ जा रहा है, एक्स वैल्यू जीरो के पास रखोगे, एक्स वैल्यू जीरो रखोगे तो one minus zero power minus seven by eight one ही आएगा यार, और यहाँ पर कॉस जीरो वन होता है तो माइनस वन बाई एट बच रहा है, ठीक है। और ऐसे ही यहाँ पर एक्स वैल्यू जीरो के पास जाएगा तो ये वन और ये भी वन, कॉस जीरो कितना होता है वन, ठीक है, तो माइनस वन बाई एट, ठीक है। तो और ये कितना आ जा रहा है, ये आ जा रहा है minus one upon minus sorry one upon minus one by four, और इसकी वैल्यू हो जाएगी माइनस फोर, ठीक है। तो आंसर माइनस फोर हो गया, इसका आंसर माइनस फोर, करेक्ट, समझ में आ रहा है बच्चों, ठीक है। तो चलो ये क्वेश्चन भी तुम्हारा सॉल्व हो गया, और इसको तुम अगर रेशनलाइज करके करते तो भी तुम्हारा हो जाता, पर ज़रूरत क्या है यार रेशनलाइज करने की, डायरेक्टली जब एल हॉस्पिटल रूल लग जा रहा तो लगाओ, और अगर वो होता तो मान लो रेशनलाइज करना होता, थोड़ा सा बता दूं, हाँ, तो ऊपर नीचे हम क्या मल्टीप्लाई कर रहे होते, ऊपर नीचे हम लोग मल्टीप्लाई पहले बार में करते वन माइनस साइन एक्स जो पहला वाला करते वन बाई एट और प्लस वन बाई एट और plus one plus sine x power one by eight, ये ऊपर मल्टीप्लाई करते और ये सेम चीज़ हम नीचे मल्टीप्लाई कर देते इसको रेशनलाइज करने के लिए, और इससे हमें फ़ायदा ये होता कि जो पावर है वो थोड़ा ठीक होना शुरू हो जाती, ठीक है। कैसे ठीक हो जाती देखो, देखो ये दोनों जो मल्टीप्लाई करोगे कितना आएगा, one plus one minus sine x power one by four minus one plus sine x की पावर वन बाई फोर आता। ऊपर वाला ठीक है, एक्स वैल्यू जीरो के पास आए तो ये वन माइनस जीरो और वन प्लस जीरो, ये वन प्लस वन टू आता है, उधर टू आता, और ये दोनों मिलकर के पावर को one by four one by four कर लेते हैं, और फिर यही प्रोसेस दोबारा हम रिपीट करते पर वन बाई फोर करके, है ना, पावर में वन बाई फोर करके रेशनलाइज करते, तो फिर ये one by two one by two होता, ठीक है। और फिर रेशनलाइज करते हैं तो फिर one minus sine x minus one plus sine x, तो वन वन कट जाता, तो minus sine x minus sine x minus two sine x आता, और फिर ऊपर एक्स लिखा ही हुआ था, x upon two sine x minus two sine x ऐसा कुछ दिखाई देता, और उसको तुम आसानी से सॉल्व कर लेते, ठीक है। तो उस तरह से भी कर लीजिएगा, मगर फिलहाल अभी यहाँ पर मैं इसी तरीके से सॉल्व कर रहा हूँ, एल हॉस्पिटल रूल से मैंने इसको तुम्हें सॉल्व करा दिया, ठीक है। तो चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं अब। हाँ ये हमारा एक क्वेश्चन और हो गया, माइनस फोर इसका आंसर है, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन हमारा ये है, अगला क्वेश्चन क्या लिखा, which of the following value just greater than this, इससे जस्ट बड़ा कौन है इनमें से, जस्ट बड़ा है ना। जैसे मान लो 3.5 आ रहा है, इसकी इसकी वैल्यू 3.5 आ रही है, तो इसे जस्ट बड़ा इंटीजर क्या है। अब which of the, अच्छा इसमें से कौन सा इंटीजर नहीं कहा जा रहा है, ये कहा जा रहा है इनमें से कौन बड़ा है। जाहिर बात है इंटीजर में आंसर है तो इंटीजर ही, तो 3.5 होता तो उससे जस्ट बड़ा कौन होता, तो 4 होता। हाँ, 4.5 मान लो इसकी वैल्यू आ रही हो तो उससे जस्ट बड़ा कौन है, 5 है। इसमें से कौन इससे जस्ट बड़ा है, ठीक है। तो देखो इसको सॉल्व करने के लिए इसको क्या कर सकते हो, इसको इनफाइनाइट जैसा तुम ट्रीट कर सकते हो। तुम एक काम करो, तुम इसको ऐसे कर लो, तुम सोचो कि ये भाई टेन पावर हंड्रेड बहुत बड़ी क्वांटिटी है यार, तो one upon one plus one by n और पावर एन इसको कर लो और limit n tend to infinite लगा के देखो क्या आता है आखिर। तो ये एन की वैल्यू अगर इनफाइनाइट के पास जा रहा है, है तो वन प्लस जीरो, तो वन की पावर इनफाइनाइट फॉर्म है, ठीक है। तो वही फॉर्मूला ई टू पावर वाला रूल लगा के देख लो, हैं। तो यहाँ पर तुम इसको ऐसा कर सकते हो, limit n tending to infinite e to power n और one plus one by n minus one कर लो, वन वन कट गया, और limit n tending to infinite और e to power n by n, और इसकी वैल्यू कितनी आ रही है, इसकी वैल्यू आ रही है ई टू पावर वन, मतलब टू पॉइंट सेवन के आसपास आ रही है, ठीक है, टू पॉइंट सेवन के आसपास, ठीक है, कुछ है। इसको इक्वल टू ना लिखें, इसको ई लिखें, ठीक है, तो एक्सपोनेंशियल ई, ठीक है। तो ई से जस्ट बड़ा कौन है, देखो इसकी जो वैल्यू है लगभग 2.7 के आसपास ही रहेगी, ठीक है, क्योंकि वन के साथ जो जुड़ा हुआ है ना ये एकदम जीरो करीब जा रहा है और यहाँ पर इन्फाइनाइट के करीब जा रहा है, भाई नीचे इन्फाइनाइट के पास जा रहा है, मतलब बहुत बड़ी क्वांटिटी है, तो जाहिर सी बात है वन अपॉन वो बहुत बड़ी क्वांटिटी करके जीरो के पास चली जाएगी, है ना, ऐसे कह दो। तो इससे कंपेयर करके हमें पता चला कि इसकी वैल्यू लगभग ई के पास आ रही होगी, ठीक है। तो ठीक है, ई की वैल्यू 2.7 के आसपास होती है और 2.7 से जस्ट बड़ा इंटीजर, अरे जस्ट बड़ा इन ऑप्शंस में 3 है, ठीक है। तो which of the following value just greater than this, तो इनमें से जस्ट ग्रेटर 3 है, ठीक है, ई से जस्ट बड़ा एक्सपोनेंशियल ई, एक्सपोनेंशियल ई से जस्ट बड़ा 3 होता है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, ये क्वेश्चन बहुत आसान सा था। चलो एक और क्वेश्चन लगाते हैं, ये क्वेश्चन। अब देखो ये जो क्वेश्चन है, evaluate limit x tending to zero x square f two minus four f x upon x minus two if f two बराबर फोर एंड एफ डैश टू बराबर वन, ठीक है। तो अब इस क्वेश्चन को तुम्हें सॉल्व करना है। Limit x tending to zero लिखा हुआ है, नहीं एक्स टेंडिंग टू लिखा हुआ है, हाँ, अगर एक्स के टू के पास जाती है तो ये फोर बन जाएगा, फोर एफ टू और ये फोर एफ टू, ठीक है। तो जीरो बाई जीरो फॉर्म में है तो डिफ्रेंशिएट कर लोगे limit x tend to zero x tending to और ये आएगा टू एक्स एफ टू। ऐसा तुमने बहुत क्वेश्चन कर रखा है, है ना, और ये रिपीट हुआ, समझ लो ये बहुत ज़्यादा ही क्लोज रिपीट हो गया है, तो ठीक है। तो इसको आपने डिफ्रेंशिएट कर दिया और limit x tend to और कितना आ गया, और लिमिट अब क्यों लगाओगे, अब तो वैल्यू रखने जा रहे हो, तो ठीक है कितना आएगा, तो यहाँ पे four by two into two four, four f two minus four f dash two, काम खत्म, ठीक है। तो एफ टू बाई फोर दिया हुआ है, तो four into four minus four into f dash two one दिया हुआ है, तो इसकी वैल्यू कितनी आ गई, सिक्सटीन माइनस फोर ट्वेल्व, इसका आंसर ट्वेल्व के बराबर है, ठीक। तो चलो बच्चों अब तुम्हें समझ में आ गया होगा कितने आसान आसान क्वेश्चन आए थे ना limits में। अब कॉन्टिन्यूटी और डिफरेंशिएबिलिटी में क्वेश्चन थोड़ा अच्छे आए हुए थे और बहुत अच्छे आए हुए थे, उसमें भी limits का ही यूज़ होता है। तो नेक्स्ट क्लास में कोशिश करेंगे कि हम लोग कॉन्टिन्यूटी और डिफरेंशिएबिलिटी के पूरे क्वेश्चंस को एक साथ करें, ठीक है। चलो बच्चों आज के लिए सिर्फ इतना ही, फिर मिलते हैं, बाय बाय।